Good morning all of you. बच्चों, आज हम अपनी हिंदी की पुस्तिका वसंत भाग तीन से पाठ ग्यारह, jab sinema ने bolna sikha, यह पढ़ेंगे। बच्चों, इस पाठ के लेखक हैं प्रदीप तिवारी जी। तो आइए देखते हैं इस पाठ में प्रदीप तिवारी जी ने क्या बताया है। बच्चों, इस पाठ में भारतीय सिनेमा जगत में आए महत्वपूर्ण बदलाव को रेखांकित किया गया है। 14 मार्च 1931 की ऐतिहासिक तारीख को पहली बोलने वाली फिल्म आलम आरा का प्रदर्शन हुआ। उससे पहले मूक भाषाएँ में फिल्में बनती थीं, जो काफ़ी लोकप्रिय हुआ करती थीं। इस तिथि के बाद भारतीय सिनेमा ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। बच्चों, भारतीय सिनेमा जगत में फिल्म आलम आरा को पहली सवाक फिल्म होने का गौरवपूर्ण स्थान प्राप्त है। 14 मार्च 1931 को जब यह फिल्म प्रदर्शित हुई तो उसके पोस्टर पर लिखा था, वे सभी सजीव हैं, सांस ले रहे हैं, शत प्रतिशत बोल रहे हैं, अठहत्तर मुर्दा इंसान जिंदा हो गए हैं, उनको बोलते बातें करते देखो। इसी दिन भारतीय सिनेमा ने बोलना सीखा था, इसलिए यह महत्वपूर्ण दिन था। उस समय सवाक फिल्मों की लोकप्रियता अपने चरम शिखर पर थी। लोकप्रियता के इस दौर में सवाक फिल्मों का नया दौर शुरू हो चुका था। पहली सवाक फिल्म आलम आरा के निर्माता निर्देशक एम ईरानी जी ने उन्होंने सो वोट नामक सवाक फिल्म देखी और सवाक फिल्म बनाने का निश्चय किया। उन्होंने पारसी रंगमंच के नाटक के आधार पर फिल्म की पटकथा तैयार की तथा कई गाने ज्यों के त्यों रखे। इस फिल्म में कई संगीतकार न कोई संगीतकार न होने से उन्होंने उसकी धुनें स्वयं बनाई। इसके संगीत के लिए तबला, हारमोनियम और वायलिन इन्हीं तीन वाद्य यंत्रों का प्रयोग किया गया। बच्चों, डब्ल्यू एम खान इसके पहले पार्श्व गायक थे। इनके द्वारा गाया गया पहला गाना दे दे खुदा के नाम पर प्यारे गर देने की ताकत है था। इस फिल्म में साउंड था, इसी कारण इसकी शूटिंग रात में करनी पड़ती थी। रात में शूटिंग होने के कारण कृत्रिम प्रकाश की व्यवस्था करनी पड़ी। यही प्रकाश प्रणाली आने वाली फिल्मों के निर्माण का आवश्यक हिस्सा बनी। इससे पूर्व मूक फिल्मों की शूटिंग दिन में पूरी कर ली जाती थी।
इस फ़िल्म में एक ओर जहाँ अनेक तकनीशियन और कलाकार मिले, वहीं अर्देशिर की कंपनी ने डेढ़ सौ से अधिक मूक तथा एक सौ से अधिक सवाक फ़िल्में बनाई। बच्चों, पहली सवाक फ़िल्म आलम आरा में हिंदी उर्दू के मेल वाली हिंदुस्तानी भाषा तथा गीत संगीत और नृत्य के अनोखे संयोजन ने इसे लोकप्रिय बनाया। जुबैदा इस फ़िल्म की नायिका थी और नायक थे बिट्ठल। बच्चों, बिट्ठल को उर्दू बोलने में मुश्किल होती थी। अपने समय के प्रसिद्ध नायक बिट्ठल को इसी कमी के कारण इस फ़िल्म से हटाकर महबूब को नायक बना दिया गया। बच्चों, बिट्ठल ने मुकदमा कर दिया। मुकदमे में उनकी जीत ने उन्हें पुनः नायक बना दिया। इससे बिट्ठल की सफलता और लोकप्रियता बढ़ गई। उन्होंने लंबे समय तक नायक और स्टंट मैन के रूप में कार्य किया। इसके अलावा इस फ़िल्म में सोहराब मोदी, पृथ्वीराज कपूर, याकूब और जगदीश सेठी जैसे अभिनेताओं ने भी काम किया। बच्चों 14 मार्च 1931 को मुंबई के मैजेस्टिक सिनेमा में प्रदर्शित यह फ़िल्म आठ सप्ताह तक हाउसफुल चली। दस हज़ार फुट लंबी तथा चार महीनों में तैयार इस फ़िल्म को देखने के लिए दर्शकों की भीड़ लगी रहती थी। इसे देखने के लिए उमड़ी भीड़ को नियंत्रित करना पुलिस के लिए भी मुश्किल हो जाता था। बच्चों, सवाक फ़िल्मों का विषय पौराणिक कथाएँ, पारसी रंगमंच के नाटक, अरबी प्रेम कथाएँ आदि हुआ करती थीं। सामाजिक विषय पर बनी फ़िल्म खुदा की शान का एक किरदार महात्मा गांधी जैसा था। इस कारण अंग्रेज़ों ने इस फ़िल्म पर गुस्सा प्रकट किया। सवाक फ़िल्मों की शुरुआत के 25 साल बाद इसके निर्माता निर्देशक अर्देशिर को सम्मानित किया गया। इस अवसर पर जब उन्हें भारतीय सवाक फ़िल्मों का पिता कहा गया तो उन्होंने विनम्रता से कहा, मुझे इतना बड़ा खिताब देने की आवश्यकता नहीं है। मैंने तो देश के लिए अपने हिस्से का ज़रूरी योगदान दिया है। बच्चों, सवाक फ़िल्मों के इस दौर में पढ़े लिखे अभिनेताओं की ज़रूरत महसूस की गई। जब अभिनय के साथ साथ संवाद भी बोलना पड़ता था, इसलिए गायन प्रतिभा को भी महत्व दिया जाने लगा। बच्चों, इस दौर में अनेक गायक, अभिनेता पर्दे पर आए।
बच्चों, फ़िल्मों में हिंदी उर्दू के मेल जोल वाली जन प्रचलित भाषा को महत्व मिला। सिनेमा में दैनिक और सार्वजनिक जीवन का प्रतिबिंब अब बेहतर ढंग से प्रस्तुत किया जाने लगा। इस समय अभिनेता अभिनेत्रियों की लोकप्रियता का असर भी दर्शकों पर खूब पड़ा। माधुरी फ़िल्म की नायिका सुलोचना की हेयर स्टाइल खूब लोकप्रिय हुई। औरतें अपनी केश सज्जा सुलोचना की तरह करती थी। यह फ़िल्म अलावा श्रीलंका और पश्चिम एशिया में भी खूब पसंद की गई। भारतीय सिनेमा के जनक दादा साहब फाल्के को भी सवाक सिनेमा के जनक अर्देशिर ईरानी की उपलब्धि का सहारा लेना पड़ा, क्योंकि सिनेमा का नया युग शुरू हो चुका था। तो बच्चों, अब आइए इस पाठ में आए कुछ कठिन शब्द अर्थ जानते देखिए कुछ कठिन शब्द इस प्रकार हैं। शिखर चोटी, शत प्रतिशत पूरी तरह से सवाक बोले हुए विज्ञापन, किसी वस्तु आदि का प्रचार करना, सर्वाधिक सबसे ज़्यादा भविष्य आने वाला समय, खिताब उपलब्धि, प्रतिबिंब परछाई, प्रतिभा विलक्षण बुद्धि, कद्र आदर या सम्मान, पौराणिक पुरानी कथाओं से संबंधित, जनक पिता, उपलब्धि विशेष प्राप्ति या देन, कृत्रिम बनावटी, संयोजन मिला हुआ मेल, चर्चित मशहूर, स्तंभ खंभा, तीखी नज़र गुस्सा प्रकट करने का एक तरीका, करार देना घोषित करना, बेहतर और अच्छा हेयर स्टाइल बालों को संवारने का तरीका, उपलब्धि विशेष प्राप्ति या देन. बच्चों, अब इस पाठ में आए कुछ अर्थ ग्रहण संबंधी बहुविकल्पीय प्रश्न के विषय में हम जानते हैं। देखिए, इसमें एक पैराग्राफ दिया हुआ है, जैसे कि वे सभी सजीव हैं, सांस ले रहे हैं, शत प्रतिशत बोल रहे हैं, अठहत्तर मुर्दा इंसान ज़िंदा हो गए, उनको बोलते बातें करते देखो। देश की पहली सवाक यानी बोलती फ़िल्म आलम आरा के पोस्टरों पर विज्ञापन की ये पंक्तियाँ लिखी हुई थी। चौदह मार्च 1931 की यह ऐतिहासिक तारीख भारतीय सिनेमा में बड़े बदलाव का दिन था। इसी दिन पहली बार भारत के सिनेमा ने बोलना सीखा था।
तो बच्चों, आइए इससे संबंधित कुछ प्रश्न जानते हैं बहुवैकल्पिक। बच्चों बताइए, इस गद्यांश के पाठ और लेखक का क्या नाम था? तो बच्चों, इस पाठ के लेखक का नाम था jab sinema ने बोलना सीखा और लेखक है प्रदीप तिवारी जी। बच्चों, दूसरा प्रश्न है, यहाँ किन्हें सजीव कहा गया है? तो इसका उत्तर होगा बच्चों, फ़िल्म के कलाकारों को। तीसरा प्रश्न है बच्चों, पहली बोलती फ़िल्म में कुल कितने कलाकार थे? तो इसका सही उत्तर होगा बच्चों, अठहत्तर। अगला प्रश्न है बच्चों, भारतीय सिनेमा के इतिहास में 14 मार्च 1931 की प्रसिद्धि का कारण क्या है? तो बच्चों, इसका उत्तर सही होगा पहली बोलती फ़िल्म का प्रदर्शन। और आखिरी है बच्चों, ऐतिहासिक शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय क्या है? तो इसका सही उत्तर है बच्चों, इक। धन्यवाद।